अलसी के अंदर फाइबर भी होता है, अलसी में ओमेगा थ्री फैटी एसिड भी होता है और ये हड्डियों के लिए भी काफ़ी अच्छा है। इन लड्डुओं को आप किसी भी मौसम में बना करके खा सकते हो। तो चलिए बनाते हैं अलसी गोंद के लड्डू। सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पर 2 कप अलसी और इसको डाल देंगे हम कढ़ाई में और गैस को रखेंगे धीरे और धीरे गैस पर हमें अलसी को भूनना है, जलाना नहीं है, क्योंकि अलसी बहुत छोटी सी होती है और बहुत जल्दी जल सकती है। तो आपको ध्यान रखना है कि गैस को हल्का ही रखें, यानी धीरे ही रखें। यहाँ पर हमारी अलसी भुन चुकी है। अब इसे निकाल कर हम रख लेंगे प्लेट में और उसके बाद इसे ठंडा करेंगे और ठंडा करने के बाद इसको मिक्सी के जार में डाल करके पीस के पाउडर बना लेंगे। अब कढ़ाई में डालेंगे एक कटोरी गेहूं का आटा। आप चाहें तो कप से भी नाप सकते हैं, कटोरी से भी नाप सकते हैं। और इसमें डालेंगे आधा कप बेसन। अब यहाँ पर भी ध्यान देना है कि गैस को धीरे रखना है और धीरे गैस पे ही हमें आटे को अच्छे से भूनना है। और जब अच्छी सी खुशबू आने लग जाए, यानी कि आटे का कलर चेंज होने लग जाए, हल्का सा उसमें ब्राउन होने लग जाए, तो समझ लीजिएगा कि आटा आपका अच्छे से रोस्ट हो गया है। तो यहाँ आटा भी हमारा रोस्ट हो चुका है, इसको निकाल के हम रख लेंगे बाहर। अब कढ़ाई में डालेंगे आधा कटोरी घी और उसके बाद इसमें डालेंगे आधा कटोरी गोंद और डाल करके अच्छे से भूनेंगे। जब गोंद आपका अच्छे से भून जाएगा तब इसको भी निकाल के आपको बाहर करना है, ठंडा करना है। मिक्सी के जार में डाल करके इसे भी हम पीस करके रख लेंगे। तो यहाँ पे गोंद हमारा तैयार हो चुका है, यानी अच्छा फूल गया है। इसको भी निकाल करके अब हम बाहर कर लेते हैं। अब कढ़ाई में जो ये घी बचा हुआ है इसके अंदर हम डाल देंगे आटा जो हमने भून करके रखा था और डाल करके अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे अलसी का पाउडर और अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच सफ़ेद मिर्च का पाउडर और आधा ही चम्मच डालेंगे हरी इलायची का पाउडर। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच सेंधा नमक, आधा कटोरी घिसा हुआ नारियल, आधा कटोरी काजू और बादाम का पाउडर। अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। ड्राई फ्रूट आपके ऊपर है, आपको जितना पसंद है आप उतना डाल सकते हैं इसके अंदर। अब इसमें डालूंगी 150 ग्राम गुड़ की खांड। आप चाहें तो बूरा भी डाल सकते हैं और चीनी पीस करके भी डाल सकते हैं। मीठा जितना आपको पसंद है अपने स्वाद के हिसाब से इसके अंदर मीठा रखिएगा। और अब इसके अंदर हम डालेंगे गोंद जो हमने पीस करके रख लिया था, वो इसके अंदर सारा ऐड कर देना है। उसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे 1 कप सूखा दूध का पाउडर। सूखा दूध डालने से अलसी के लड्डू का टेस्ट और अच्छा हो जाएगा और जिनको अलसी के लड्डू पसंद नहीं है वो भी खाने लगेंगे। अब यहाँ पे सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। यहाँ मेरी थोड़ी कढ़ाई छोटी पड़ रही है तो मैं इसे निकाल के दूसरे बर्तन में डाल रही हूँ। अब इसके अंदर हम डालेंगे घी और यहाँ पर मिक्सचर जो है वो गर्म है तो बहुत ध्यान से इसे मिक्स करना है। और यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे घी और मिक्स करेंगे जब तक आपका लड्डू वाला मिक्सचर तैयार ना हो जाए, यानी मुट्ठी में इस तरह से बंधने ना लग जाए। जब इस तरह से हो जाए तो उसके बाद समझ लीजिए कि तैयार है। अब आपको इसमें घी ऐड नहीं करना है। अब आप इसके लड्डू बना सकते हैं। मैंने इसके अंदर सेंधा नमक डाला है और साथ में सफ़ेद मिर्च डाली है। नमक से क्या होगा कि फ्लेवर लड्डुओं का और अच्छा हो जाएगा और साथ ही इसमें जो सफ़ेद मिर्च है वो विंटर के लिए बहुत अच्छी होती है। ड्राई फ्रूट जितने आपको पसंद है आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। घी गर्म करके डालने की ज़रूरत नहीं है, डालिए क्योंकि हल्का गुनगुना होता है, घी मेल्ट हो जाएगा। बस लड्डू बनाइए, खाइए, खिलाइए और एंजॉय कीजिए। मिलते हैं आपसे फिर अगले वीडियो में।